ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव। स्वागत है आप सभी के अपने इस YouTube चैनल JIWAN JINE KI KLA में। आइए आज के इस वीडियो के माध्यम से जानते हैं गीता के अनुसार तीन तरह के लोगों के साथ अगर आप रहते हैं तो आपका जीवन नष्ट हो सकता है। आज इसी बारे में जानेंगे। श्रीमद् भागवत गीता भगवान कृष्ण द्वारा अर्जुन को दिए गए उपदेशों पर आधारित है। श्रीमद् भागवत गीता में श्री कृष्ण जी ने अर्जुन को ज्ञान देते हुए ऐसा तीन लोगों के बारे में बताया है जिनके साथ रहने से जीवन पूरी तरह से नष्ट हो जाता है और आप सदा दुखी ही रहते हैं। इन तीन तरह के लोगों की वजह से जीवन में कभी भी सुख नहीं मिलता है और मन हर समय अशांत रहता है। इसलिए आप इन तीन तरह के लोगों से दोस्ती न करें और भगवान कृष्ण द्वारा बताए गए इन लोगों से दूरी बना करके रखें। जी हाँ, आइए सबसे पहले जानते हैं क्या कहा है उन्होंने। सबसे पहले जो लोग होते हैं वो हैं अज्ञानी लोग। जी हाँ, श्री कृष्ण जी ने अर्जुन से कहा है कि जीवन में अज्ञानी लोगों से दूर रहना चाहिए। अज्ञानी लोगों को धर्म का ज्ञान नहीं होता है और वो सही गलत की पहचान नहीं कर पाते हैं। ऐसे लोगों के साथ रहने से आपकी सोच पर भी बुरा असर पड़ता है और आप भी अज्ञानी बन जाते हैं। अज्ञानी व्यक्ति से कोई भी आसानी से अपनी बात को मनवा सकता है और ऐसे लोगों से दोस्ती करने पर आपको ही हानि होती है। अज्ञानी व्यक्ति के साथ रहने से दुखों में वृद्धि होती है और ऐसे लोग आपको हमेशा मुश्किल में भी डाल देते हैं। जो अपने आप को सबसे बड़ा ज्ञानी समझता है उसके साथ भी रहने में आपको हानि होती है। ज्ञान हासिल करने की कोई सीमा नहीं होती है। कभी भी कोई भी व्यक्ति संपूर्ण ज्ञानी नहीं बन सकता है, ना बन पाता है। भगवान कृष्ण के अनुसार ऐसे लोगों से दूरी बना करके रखनी चाहिए जो अपने आप को सबसे बड़ा ज्ञानी मानते हैं और ज्ञान हासिल करने की इच्छा नहीं रखते हैं। इंसान को हमेशा जीवन से कुछ न कुछ सीखने को मिलता है, लेकिन जो लोग अपने आप को ज्ञानी मानते हैं वो नई चीज़ों को सीखने की इच्छा नहीं रखते हैं और ऐसे इंसान बहुत ही जल्दी नष्ट हो जाते हैं, उनका नाश हो जाता है। खुद को ज्ञानी समझने वाले लोगों से दोस्ती करने से आपकी सोच भी उनकी तरह हो जाती है और आप जीवन में कुछ नया सीखने की इच्छा खो देते हैं। इसीलिए आप ऐसे लोगों से दोस्ती न करें जो अपने आप को सबसे अधिक ज्ञानी मानते हों। इसके अलावा संशय में रहने वाले लोग, संशय यानी कि शंका में रहने वाला व्यक्ति कभी भी अपने फैसले सही से नहीं ले पाता है और इस तरह के व्यक्ति के साथ रहने से आप भी सही और गलत की पहचान नहीं कर पाते हैं। तो शंका में रहने वाले लोग किसी भी कार्य को करने से पहले यही सोच में पड़े रहते हैं कि वो काम करें या न करें। इस दुनिया में शंका का कोई हल नहीं है और शंका करने वाले लोग हमेशा असफल ही रहते हैं। इसीलिए आप ऐसे लोगों से दोस्ती न करें क्योंकि वक्त पड़ने पर ये लोग आपकी मदद करने से पहले भी शंका में ही रहते हैं। तो अगर आप एक सुखी जीवन जीना चाहते हैं तो कृष्ण भगवान द्वारा बताए गए इन तीन लोगों से दूरी बना करके रखिए तो आप खुशी से रह सकते हैं, अन्यथा आपके जीवन में ये मुश्किलें लाते रहेंगे, ये तयशुदा बात है। इसीलिए अपने आप को खुश रखें, स्वस्थ रखें, साथ ही साथ विचारों को स्पष्ट रखें तो आपके लिए बेहतर होगा। ये आज की वीडियो रही। ऐसी ही नई वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे साथ जुड़ जाएं और बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लें ताकि नई वीडियो आपको सबसे पहले मिले। साथ ही साथ वीडियो को लाइक, शेयर एंड कमेंट जरूर करें ताकि अन्य लोगों को भी वीडियो आसानी से मिल पाए। आपका बस कुछ सेकंड लगेगा लेकिन बहुत सारे लोगों को इससे लाभ मिल जाएगा। तो कर दीजिए वीडियो को लाइक, शेयर एंड कमेंट। मिलते हैं आप सभी से नई वीडियो में, तब तक खुश रहें, आनंदित रहें, प्रेम से बोलें हर हर महादेव।